नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के channel में। और आज हम अपनी इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं Relative Pronoun का अगला टॉपिक। यानी हमने जो पिछली वीडियो के अंदर जो पार्ट फाइव था उसके अंदर हमने हु और हुम के बीच में डिफरेंस को देखा था कि कहाँ हुम लगता है और कहाँ हु लगता है। हु जो होता है वो सब्जेक्ट के लिए लगता है और हुम जो है वो ऑब्जेक्ट के लिए लगता है। तो ये चीजें जो है हमने पिछली वीडियो के अंदर कवर की थी। और उसके बाद मैंने आप लोगों को अगली वीडियो के अंदर बताया था कि एडजेक्टिवल क्लोज क्या होते हैं, फ्रेज क्या होते हैं, एडवर्बियल क्लोज क्या होते हैं, एडवर्बियल फ्रेज क्या होते हैं, नाउन क्लोज क्या होते हैं और नाउन फ्रेज क्या होते हैं। क्योंकि ये जो सारी चीजें हैं वो आप लोगों को ये जो टॉपिक समझने में बहुत ज्यादा हेल्प करने वाली है। और कहा भी था जब Relative Pronoun स्टार्ट किया था कि हम जो हैं और एक एक Relative Pronoun करेंगे, कोई एक साथ सारे के सारे who, whom, that, what, which, ये सारे के सारे एक साथ नहीं करने वाले हैं। एक एक करके इनके अलग, इनके ऊपर जो है अलग से वीडियो बना देंगे ताकि आप लोगों को ये जो टॉपिक है वो बहुत अच्छे से समझ आ जाए, क्योंकि एग्जाम में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही होता है Pronoun के पर्सपेक्टिव से बात करें तो। क्लियर? तो आज की हम अपनी इस वीडियो में क्या बात करेंगे, आज की हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करेंगे That Relative Pronoun की। देखिए जो That Relative Pronoun होता है, ये जो दैट है, अकेला that word की बात करूं तो ये डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव भी होता है, डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun भी होता है, और ये दैट जो है वो Relative Pronoun भी आता है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई। ये जो है कंजंक्शन भी होता है। दैट देखिए कितने सारे काम कर रहा है, ये Pronoun भी बन रहा है, ये एडजेक्टिव बन रहा है, मैं यहां लिख देता हूं, ये एडजेक्टिव भी बन रहा है, ये Pronoun भी बन रहा है और ये कंजंक्शन भी बन रहा है। तो काफी ज्यादा जो है दैट को लेकर काफी ज्यादा प्रॉब्लम रहती है और हम हर एक चीज का एक्सरे करेंगे और आप लोगों को बताने की कोशिश करेंगे कि जो, अ, कहां इसको दैट जो है वो कंजंक्शन के तौर पे यूज करें, कहां हम इसको Pronoun के तौर पे यूज करें, कहां ये एडजेक्टिव के तौर पे यूज करें, या फिर कहीं सेंटेंस में आया हुआ है तो इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच वहां पर हम कैसे जानें। क्लियर? तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी किए। देखिए सबसे पहले जैसे हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो Pronoun की जैसे स्टार्ट कर रहे हैं उसके अंदर ट्रिक क्या रह रही है कि सबसे पहले आप लोगों को इंट्रोडक्शन करवाया जाए। किससे? भाई Pronoun क्या होता है, Pronoun तो कर रहे हैं ना, तो Pronoun होता है a word used in place of a noun, यानी एक ऐसा वर्ड जो नाउन की जगह पर आए, नाउन की रिपीटिशन को रोके, उसे क्या कहते हैं, Pronoun कहते हैं। फिर सवाल उठता है कि सर Pronoun कितने टाइप के होते हैं, और एक बार थोड़ा ओवरव्यू भी ले लेंगे कि हमने कितने टाइप के Pronoun को अब तक कर भी लिया है। तो Pronoun जो है वो यहां पर आपके सामने लिखे हुए हैं कि टाइप्स ऑफ Pronoun कौन-कौन से हैं और हमने इसमें से कौन-कौन से Pronoun कर लिए हैं। देखिए प्रॉपर हमारा पर्सनल हमारा हो चुका है, पोसेसिव हमारा हो चुका है, रिफ्लेक्सिव हो चुका है, एम्फेटिक हो चुका है, डिस्ट्रीब्यूटिव हो चुका है, डेमोन्स्ट्रेटिव हो चुका है, और ये Relative Pronoun अभी चल रहा है। देखिए रेसिप्रोकल, इंटेरोगेटिव, Indefinite, ये इतने ज्यादा जो हैं वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हाँ इंपॉर्टेंट है, लेकिन इतने ज्यादा नहीं है as compare to relative pronoun. Relative pronoun इन सब टॉपिक में से सबसे ज्यादा भारी चीज है।
मतलब काफी ज्यादा वेटेज रखता है ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। सबसे ज्यादा एग्जामिनर जो है वो इसी से क्वेश्चन पूछने की कोशिश करते हैं। हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी करेंगे इसके ऊपर। तो Relative Pronoun आज कर रहे हैं और Relative Pronoun में क्या करेंगे, That Relative Pronoun. और इससे पहले क्या हो चुका है हमारा, हु और हुम हो चुका है। हुम और हु और हुम के बीच में हमने पिछली वीडियो के अंदर बहुत सारे क्वेश्चंस भी किए थे ताकि हमारे जो डाउट हैं वो सारे क्लियर हो जाएं। आज की इस वीडियो के अंदर भी हम दैट जो है इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन भी करेंगे और यहां पर इन दोनों के बीच में रिलेशन क्या है, हु हुम के बीच में और दैट के बीच में, वो भी हम जानने वाले हैं। क्लियर? चलिए आ जा Relative Pronoun that. अब कुछ एक चीजें हैं जो आप लोगों को जान लेनी चाहिए कि दैट को यूज कहां, दैट का यूज कहां किया जाता है किसी सेंटेंस में। कुछ एक वर्ड्स हैं जो दैट का हम यूज करते हैं उन सेंटेंसेस के अंदर। अच्छा, वो कौन कौन से हैं? देखिए ये जो वर्ड्स हैं, all, none, both, everything, anything, no, the same, the few, the little, the only, the plus superlative. The plus superlative का मतलब है यहां पर सुपरलेटिव डिग्री, जैसे गुड की जो सुपरलेटिव डिग्री होती है ना, बेस्ट, द टॉलेस्ट, तो ये जो सुपरलेटिव डिग्री यहां लगी होती है द के साथ सुपरलेटिव डिग्री। अब ये जो वर्ड्स आ जाते हैं और इन वर्ड्स के बाद अगर कोई Noun आता है, देखिए इन वर्ड्स के बाद अगर कोई Noun आता है और उसके बाद हमें कोई Relative Pronoun लिखना होता है तो हम दैट का यूज करेंगे। फिर से समझो, ये जो वर्ड्स मैंने आप लोगों को करवाए हैं यहाँ पर लिखे हुए हैं आपके सामने, ये जब भी वर्ड्स यूज होते हैं तो इनके बाद अगर कोई Relative Pronoun लिखना पड़ जाए, मैं ये नहीं कह रहा हूं, ध्यान रखना कि जो ये वर्ड्स हैं इसके बाद जैसे ही हम जो है वो that relative pronoun use करेंगे, नहीं भाई, इनके बाद जब भी Relative Pronoun लिखना पड़ जाएगा तो उसके बाद जो है हम that Relative Pronoun का यूज करते हैं। क्लियर? तो यहां हो गया। अब क्वेश्चन अभी भी उठता है कि सर समझ में नहीं आया, इसको थोड़ा सा हमें मतलब कि इसका डेमो लेकर दिखाओ, या फिर कहें आपको एग्जाम मतलब कि जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए हुए हैं या फिर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है या जो इस दैट से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो करके दिखाओ ताकि ये चीजें हमें समझ में आए। और फिर से हम इस डेफिनेशन के ऊपर दोबारा से आएंगे ताकि आप लोगों को ये डेफिनेशन फिर से समझ में आए कि दैट का यूज कहां करते हैं। तो चलिए एक बार थोड़ा सा हम इस दैट से रिलेटेड क्वेश्चंस को देख लेते हैं कि कैसे हम इन क्वेश्चंस के अंदर दैट का यूज करते हैं। तो ये आपके सामने चार क्वेश्चंस हैं, हर एक क्वेश्चन को हम ब्रेक करेंगे, हर एक क्वेश्चन को हम ब्रेक करेंगे और ताकि हमें एक तरीके से पता चल जाए ना कि भाई कौन कौन सा जो शब्द है वो कौन से पार्ट्स ऑफ स्पीच है, हमारी प्रीवियस रिवीजन भी हो जाएगी और ये क्वेश्चन करने में हमें काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी। तो पहला क्वेश्चन है आपके सामने, they stole the money, they stole the little money which he had saved for his daughter's marriage. अच्छा, उन्होंने चुरा ली, इस सेंटेंस का मीनिंग उन्होंने चुरा ली वो थोड़ी बहुत money which he had save, जो उसने बचाई थी अपनी बेटी की शादी के लिए। क्लियर यहाँ पे? तो यहां पर जो दे स्टोल है, यहां से स्टार्ट करते हैं। स्टोल ये होगी आपके सामने मेन वर्ब। ये हो गया आपके सामने मेन वर्ब। तो ये काम किया किसने? इस दे ने किया, तो दे क्या हो जाएगा? सब्जेक्ट। भैया ये काम करने वाला कौन है? दे ही तो है, दे बन गया सब्जेक्ट। अब स्टोल क्या कर लिया भाई, क्या चुरा लिया? मनी चुरा ली, तो मनी क्या बनेगा? मनी बनेगा नाउन। ये हो गया नाउन। और नाउन भी ये अनकाउंटेबल है क्योंकि मनी को हम गिन नहीं सकते, एक तरीके की संपत्ति होती है, पैसों को गिन सकते हैं लेकिन मनी को नहीं गिन सकते। नाउन है, ये ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है इस स्टोल वर्ब का। अब ये लिटिल क्या कर रहा है? ये जो लिटिल है, ये जो लिटिल है वो इस मनी को क्वालिफाई कर रहा है। भाई कितनी मनी? थोड़ी बहुत मनी। ये एक एडजेक्टिव हो गया, क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव होता है। क्लियर? यहाँ पे क्वांटी क्यू लगा देता हूं मैं, तो क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव हो गया जो इस मनी को क्वालिफाई कर रहा है। फिर ये जो विच है, जो ये विच है, ये एक तरीके का कंजंक्शन Relative Pronoun है। कंजंक्शन का भी काम कर रहा है, Relative Pronoun भी है। अभी करेंगे इसके ऊपर, तो मैं यहां पर लिख देता हूं ये कंजंक्शन है। कंजंक्शन क्यों कहेंगे? क्योंकि दो क्लोज को जोड़ने के लिए इसका यूज किया जा रहा है। सर दो क्लोज कौन कौन से हैं? अरे दो क्लोज है ना, एक तो ये रहा आपके सामने क्लोज और एक ये रहा क्लोज, तो दो क्लोज हैं तो सही। दो क्लोज को जोड़ने के लिए यहां पर कंजंक्शन आई हुई है। क्लियर? तो फिर से इस क्लोज के ऊपर आते हैं। इस क्लोज में हमने देखा कि जो ये he had saved for his daughter's marriage, इसको ब्रेक करते हैं तो ही हैड, हैड क्या होगी? हेल्पिंग वर्ब होगी। सेव्ड क्या होगी? मेन वर्ब होगी। अब ये सेव करने का काम किया किसने? ही ने किया, तो ही जो है यहां पर क्या बनेगा? सब्जेक्ट नंबर दो हो गया, ये मेन वर्ब नंबर दो हो गई, ऐसे लिख लेते हैं। अब save for his daughter's marriage, for क्या है? प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन के बाद क्या आते हैं? प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं, तो ये मैरिज जो है वो इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन जाएगा, नाउन है। ओके, अब ये हीज जो है वो हीज डॉटर, ये जो डॉटर्स जो है वो इसके ऊपर, इसके ऊपर अधिकार जता रहा है। भाई इसके ऊपर अधिकार जता रहा है तो ये नाउन है। नाउन का कौन सा केस है? ये पोसेसिव केस है। ये जो नाउन का है ये पोसेसिव केस है। क्लियर? अब ये जो हीज है वो इस हीज डॉटर, उसकी बेटी, ये इस डॉटर के ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव है। समझ में आया ये सेंटेंस क्या है? हर एक वर्ड हमने एक्सरे कर लिया है। एक बार सारे सेंटेंस को ना, सारे के सारे सेंटेंस को हम ऐसे ब्रेक कर लेते हैं, फिर चीजों को अच्छे से हम समझेंगे। अच्छा, अगला जो सेंटेंस है, all what glitters is not gold. All यहां पर सब्जेक्ट नंबर वन हो गया, व्हाट यहां पर सब्जेक्ट नंबर दो हो गया। अरे सब्जेक्ट नंबर दो कैसे लिख रहे हो सर? क्योंकि ये जो ग्लिटर्स है ये एक मेन वर्ब है, इज जो है वो एक और मेन वर्ब है, तो दो मेन वर्ब तो दो सब्जेक्ट तो आएंगे ही आएंगे। जो यहां पर ये जो गोल्ड है ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का काम कर रहा है, नोट इसको क्वालिफाई कर रहा है, तो ये एक एडजेक्टिव हो गया। क्लियर यहाँ पे? तो ये वाला सेंटेंस हो गया। अभी एक बार सारे कर लेते हैं, फिर हम इन सेंटेंस को, इनमें गड़बड़ है, एरर है, हम इनको सही करेंगे। नेक्स्ट सेंटेंस पे चलते हैं। Sachin is the best man, best batsman who has ever played on the ground.
इज यहां पर मेन वर्ब हो गया, सचिन यहां पर इसके बारे में बात हो रही है तो सब्जेक्ट हो गया। अब बेस्ट बैट्समैन है तो बैट्समैन यहां पर सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हो गया यहां पर, और बेस्ट जो है वो इसको क्वालिफाई करने वाला सुपरलेटिव डिग्री होगी। दा आर्टिकल है, ध्यान रखना ये दा जो है ए एन दा, यहां पर लिख देता हूं, ये तीन जो है वो आर्टिकल होते हैं, इसलिए मैं लिखता नहीं हूं इनके बारे में। ए एन दा जो है वो तीन आर्टिकल होते हैं। अब यह दा जो है वो एक तरीके के सुपरलेटिव डिग्री के साथ आया हुआ है, ओके, स्पेसिफिक कर रहा है चीज को। अब यहां पर आगे चलते हैं, who has ever played on the ground, ये ऑन क्या है, ऑन प्रीपोजिशन है, ग्राउंड इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया। अब दा फिर से आर्टिकल लगा हुआ है यहाँ पे, हैज यहाँ क्या है, हेल्पिंग वर्ब है, प्लेड यहाँ क्या है, मेन वर्ब है, एवर इस प्लेड को क्वालिफाई करने वाला क्या है, एडवर्ब है, ओके। अच्छा यहां पर आप देखेंगे हु क्या बनेगा, देखिए ये जो वर्ब थी इसके लिए तो यहां पर सब्जेक्ट आ गया, और यहां पर जो वर्ब आई इसके लिए तो सब्जेक्ट नहीं आया, तो हु जो है वो इस सब्जेक्ट, इस वर्ब के लिए सब्जेक्ट का काम करेगा, Relative Pronoun है इसलिए यहां पर ये सब्जेक्ट बना है, और साथ ही साथ इसने कंजंक्शन का भी काम कर दिया है। कंजंक्शन का कैसे, दो जो आप देख रहे हो ना, दो क्लोज को जोड़ रहे हैं। क्लोज क्या होते हैं, अरे क्लोज मैंने आप लोगों को बताया था ना भाई, क्लोज क्या होते हैं, क्लोज वो होते हैं जिनके अंदर सब्जेक्ट और वर्ब का पेयर आप लोगों को मिल जाए, वो क्लोज होते हैं। अरे सर इसमें कहां पर है दो क्लोज, अरे यहां पर देखिए, एक तो ये क्लोज यहां तक ये रहा, इसके अंदर ये वर्ब रही और ये सब्जेक्ट रहा। इसके अंदर कहां है सर अगले वाले में, ये हु से लेकर अगले वाले तक, भाई यहां तक तो यहां पर देखिए ये वर्ब रही, ये रही वर्ब, ये हेल्पिंग वर्ब, ये मेन वर्ब, और ये जो है वो सब्जेक्ट का काम कर रहा है। तो दो क्लोज आए हुए हैं यहाँ पर, क्लियर। अच्छा अगले सेंटेंस पे और चलते हैं, अगला सेंटेंस कर लेते हैं एक बार। She is the same girl who stole your wallet. अब यहां पर she is, is जो है वो मेन वर्ब है और ये जो गर्ल है वो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, क्लियर। ये मैंने ऐसे ही लगा दिया, ऊपर से ये रफ कर देते हैं। अब ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हो गई, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट गर्ल हो गई। अब सेम गर्ल, सेम जो है वो इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव हो गया। शी के बारे में बात हो रही है तो शी यहां पर सब्जेक्ट हो गया। स्टोल एक और मेन वर्ब होगी, स्टोलवर्ट वॉलेट, तो यहां पर ऑब्जेक्ट हो गया वॉलेट। किसका वॉलेट, तुम्हारा वॉलेट, your जो है वो इस वॉलेट को क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव हो गया, कौन सा भाई, पोसेसिव एडजेक्टिव, क्लियर। अब इस वर्ब को क्या अपना सब्जेक्ट मिला, नहीं, तो हु जो है वो इस वर्ब के लिए सब्जेक्ट का काम करेगा। साथ ही साथ ये Relative Pronoun है तो दो चीजों को जोड़ रहा है। दो चीजें कौन कौन सी भाई, दो चीजें देख लो। एक ये जो she is the same girl, ये एक क्लोज है, इस क्लोज को ये जो आगे का जो क्लोज है इन दो क्लोज को जोड़ रहा है, ये भी तो क्लोज है, इन दो क्लोज को जोड़ रहा है इसलिए कंजंक्शन लगा हुआ है, तो इसको हम कंजंक्शन भी तो बोलेंगे। क्लियर यहाँ पे? तो ये थी हमारे सामने इन सेंटेंस को ब्रेक करके या एक्सरे करके जो चीजें हमारे सामने आती हैं। अब बात करते हैं कि सर अभी दैट जो है वो अभी तक यूज नहीं हुआ है कहीं पर भी। चलिए जरा अब इस दैट को भी हम यूज करते हैं, ये जो दैट है इसको यूज करते हैं। अभी मैंने आप लोगों के सामने जो वर्ड्स लिखे थे कि भाई कुछ जो वर्ड्स होते हैं, ऑल हो गया, नन हो गया, बोथ हो गया, एवरीथिंग हो गया, द सेम हो गया, द लिटिल हो गया, द फ्यू हो गया, इनके बाद जब भी कोई Noun आएगा तो अगर उनके बाद कोई Relative Pronoun लिखा जाएगा तो उसके बाद क्या होगा, वहां पर that relative, मतलब कि दैट जो है उस Relative Pronoun का यूज किया जाएगा। अब यहां देखिए द लिटिल मनी, ये जो द लिटिल है वो उसमें लिखा हुआ था और उसके बाद Noun भी आ रहा है, Noun आ रहा है, फिर यहाँ पे एक Relative Pronoun भी यूज हो रहा है, ये Relative Pronoun ही तो है। अब ये जो Relative Pronoun है यहाँ पर हमने विच लगा रखा है, लेकिन अभी थोड़ी देर पहले क्या देखा कि भाई विच नहीं आएगा, वहां पर क्या आएगा, वहां दैट आएगा, तो यहाँ पर विच कट के दैट आएगा। अब सवाल उठता है कि सर दैट क्यों आया, दैट में क्या दिक्कत थी भाई, इस विच में क्या दिक्कत थी, दैट क्यों आया, दैट से ही क्या आपको क्या प्यार है। तो इस चीज को समझो, ये जो द लिटिल है ना, ये जो इस मनी को एक तरीके से स्पेसिफिक कर रहा है, स्पेसिफिक बोले तो इसको खास बना रहा है। ये जो Noun है मनी को नहीं बना रहा, ये जो Noun आया हुआ है ना इस मनी को या इस Noun को खास बना रहा है, इसको इंपॉर्टेंस दे रहा है, इसको प्रायोरिटी दे दी इस द लिटिल ने, इसको खास बना दिया। और जब इस शब्द को खास बना दिया तो आगे जो क्लोज लिखा जाएगा उस क्लोज में ये जो दैट होते हैं ना, अच्छा मैंने अपनी पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि देखिए ये जो दैट हो गया, ये हु हो गया, ये हुम हो गया, या फिर ये विच हो गया, ये जितने भी Relative Pronoun हैं, ये सारे के सारे जो Relative Pronoun हैं वो एडजेक्टिवल क्लोज बनाने के काम आते हैं। क्या काम आते हैं? एडजेक्टिवल क्लोज बनाने के काम आते हैं। अब यहां पर जो दैट है वो एक एडजेक्टिवल क्लोज बनाएगा। एडजेक्टिवल क्लोज किसके लिए? इस मनी को स्पेसिफिक करने के लिए, इस मनी को स्पेसिफिक करने के लिए। भाई यहां पर बात किसके बारे में हो रही है? मनी की तो हो रही है। भाई they stole the little money that he had saved for his daughter's marriage, जो उसने बचाई थी अपनी बेटी की शादी के लिए। भाई क्या बचाया था? ये मनी बचाई थी। तो इस मनी के लिए बारे में बात कर रहे हैं तो यहां पर दैट लगाया जाएगा और ये पूरा का पूरा जो क्लोज देखा जाएगा ना, इस मनी को स्पेसिफिक कर रहा है यहाँ पे। अब इस मनी को स्पेसिफिक या इस मनी के लिए आया हुआ तो ये जो होता है वो पूरा पूरा क्लोज एडजेक्टिवल क्लोज कहलाता है। अब ये जो मनी है वो ऑलरेडी स्पेसिफिक है, मतलब कि इस तरीके से इसको बहुत ज्यादा प्रायोरिटी दी जा चुकी है। अब प्रायोरिटी ज्यादा दी जा चुकी है, आगे इसी काम को संभालना है तो ये काम को संभालने का काम दैट करेगा सिर्फ और सिर्फ।
फिर से समझो चीजों को। मुझे लगता है कि कई बार जो बच्चों के अंदर चीजें जो है वो दिमाग से ऊपर चली जाती हैं कि सर ये आपने क्या बता दिया। समझो ये जो Noun लिखा हुआ है ना, ये जो Noun लिखा हुआ है इस Noun को स्पेसिफिक किया गया है इस द लिटिल से, ये दो शब्दों से इस Noun को स्पेसिफिक कर दिया गया है। अभी काफी सारों के दिमाग में आएगा कि सर अगर स्पेसिफिक ना हो, ये जो लिटिल ना हो, ये दा ना हो तो क्या होगा। वो आगे धीरे धीरे हम इन चीजों को करेंगे, इसी वीडियो के अंदर वो चीजें करके जाएंगे हम, टेंशन ना लो। ये जो मनी है इस मनी को स्पेसिफिक किया गया है इस द लिटिल से। अब इस चीज को स्पेसिफिक कर दिया गया है, आगे का जो क्लोज यूज हो रहा है इस मनी की तो बात हो रही है भाई। आप देखो he had saved, saved what money, तो इस मनी की रिपीटिशन रोकने के लिए ये जो Relative Pronoun तो आया हुआ है, एक्चुअल में ये जो विच है वो किसके लिए आया हुआ है, इस मनी के लिए। अब यहां पर जो है मनी की तो बात हो रही है, तो मनी की रिपीटिशन रोकनी है तो इसलिए हमने Pronoun लगा रखा है। और Pronoun भी कौन सा, Relative Pronoun. Relative Pronoun क्यों? क्योंकि दो क्लोज हैं, साथ ही साथ दो क्लोज को जोड़ने के कंजंक्शन का भी काम कर देगा, Noun, Noun की रिपीटिशन भी रोक देगा। अब बात ये होगी यहां पर जो है इस Noun की रिपीटिशन रोक रहा है तो ऐसा Pronoun लेके आना पड़ेगा या ऐसा Relative Pronoun लेके आना पड़ेगा जो ये मनी को जो खास बना रखा है ना, इस जो इसकी अहमियत है वो उसको संभाल के रख सके। भाई इसकी वैल्यू नीचे ना गिरने दे, तो इसकी वैल्यू नीचे कौन नहीं गिरने देगा, वो दैट नहीं गिरने देगा। इसके पास इतनी पावर है, ये समझो ये वीआईपी ट्रीटमेंट दे देता है, तो ये वीआईपी बना हुआ है मनी, इस वीआईपी को ट्रीटमेंट देते थे दैट कि भाई ठीक है आप हमारे पास आइए, हम आपको सर्विस देंगे बढ़िया वाली। तो दैट के पास वो क्वालिटी होती है जो स्पेसिफिक की हुआ Noun होता है उसी को वो संभाल सकता है, विच के पास नहीं होती। अभी आएंगे कि सर मनी के पीछे अगर लिटिल ना होता, ये दा ना होता तो उससे क्या होता, अभी उसके बारे में बात करेंगे धीरे धीरे। क्लियर? यहाँ पे एक साथ सारी चीजें नहीं करेंगे। आइए अगले सेंटेंस के ऊपर चलते हैं। इस सेंटेंस को एक बार छोड़ते हैं, इस सेंटेंस के ऊपर आते हैं, करेंगे, टेंशन ना लो, ऐसा नहीं है कि सर छोड़ ही देंगे क्या, नहीं करेंगे, पहले ये चीजों को समझ लेते हैं। इसको समझने के लिए थोड़ा सा आपको डेवलप होने की जरूरत है, वो इन दोनों सेंटेंस में हो जाएंगे। अच्छा देखिए, she is the Sachin, Sachin is the best batsman who has ever played on the ground. भाई सचिन जो है वो बेस्ट बैट्समैन है। भाई ये जो द बेस्ट है, वो जो द बेस्ट है, ये जो दो शब्द हैं वो किसको क्वालिफाई कर रहे हैं, वो इस बैट्समैन को क्वालिफाई कर रहे हैं, इस बैट्समैन को क्वालिफाई कर रहे हैं। तो एक चीज देखो, यहां पर अगला जो क्लोज लिखा गया है वो इस बैट्समैन के बारे में तो है। भाई who has ever played on the ground, कौन, ये जो बैट्समैन है ये खेल चुका है इस ग्राउंड के ऊपर। अब ये जो खेल चुका है ये बैट्समैन है, ये ऑलरेडी बहुत ज्यादा क्वालिफाई है, मतलब कि द बेस्ट ने इसको क्वालिफाई कर रखा है, इसको इंपॉर्टेंस दे दिया बहुत ज्यादा। यहां पर अगर इसको इंपॉर्टेंस, इसको क्वालिफाई कर दिया, इसको डेफिनेट कर दिया है, बहुत ज्यादा डेफिनेट कर दिया है, इस डेफिनेट को संभालने के लिए एक के पास ही पावर है, वो है दैट के पास। तो इसलिए यहां पर हु नहीं दैट आएगा। भाई दैट के पास ही पावर है कि ये जो बैट्समैन जो स्पेसिफिक हुआ हुआ है इसी स्पेसिफिक को आगे वो संभाल के ले जा सके। वो होता है ना कि भाई हम आपको अपनी ये कंपनी सौंप रहे हैं और आपको इस कंपनी को जो हमने लेवल संभाल रखा था ना, ये लेवल आपको संभाल के रखना है, तो ये दैट जो है वो वाला काम कर रहा है यहाँ पे। क्लियर? आगे चलते हैं।
She is the same girl who stole your wallet. अब यहां पर जो द सेम है, ये जो द सेम जो, जो वर्ड्स आए हुए हैं, अब ये जो द सेम वर्ड्स आए हुए हैं इस गर्ल को क्वालिफाई कर रहे हैं। भाई इस गर्ल को स्पेसिफिक कर दिया, इस गर्ल को स्पेसिफिक कर दिया जो हु स्टोल योर वॉलेट, ये जो हु जो है वो इस गर्ल के लिए आया हुआ है, यानी ये जो स्पेसिफिक की हुई, ये जो डेफिनेट की हुई जो गर्ल है, इसको संभालना है, तो इसको संभालने की बस की बात भैया हु के पास नहीं है, तो इसलिए यहां पर क्या आएगा, दैट आएगा। क्लियर यहाँ पे तो हमने देखा ना कैसे कैसे यहाँ पर सेंटेंस में दैट का यूज भी आ गया। भाई जो चीज स्पेसिफिक की हुई होती है या जो चीज डेफिनेट की हुई होती है, उस चीज को संभालने का काम क्या होता है, दैट के पास ही होता है, इसलिए that relative pronoun लगाया जाता है। अब आपके सवाल, आपके दिमाग में ये सवाल उठेगा कि दैट की जगह कुछ और नहीं लगा सकते। अरे भाई कुछ और लगा देते तो गलत होता ना, मैं पढ़ाई क्यों रहा हूं, वो चीजें गलत थी तभी पढ़ा रहा हूं ना कि भाई कुछ और लगाना गलत होता है, दैट लगाना ही इस चीज के लिए सही होता है, इसलिए दैट लगाया जाता है। दैट इसलिए लगाया जाता है कि अगर कोई नाउन जो है उसको स्पेसिफिक, इसको डेफिनेट कर दिया गया है, काफी डेफिनेट कर दिया गया है, तो उसको संभालने की पावर जो है वो दैट के पास ही है, इसलिए दैट आता है। ये एक जो बचा हुआ सेंटेंस है इसको और देख लेते हैं। All what glitters is not gold, मतलब कहते हैं ना कि जो समय सभी चमकने वाली जो चीजें हैं वो सोना नहीं होती। एक तो ये जो चीज होगी, ये जो सब्जेक्ट है, अब ये जो ग्लिटर्स है ये मेन वर्ब है, इसके लिए सब्जेक्ट कौन है, ये इसके लिए ये सब्जेक्ट है। ऑल के साथ दैट को प्रेफर किया जाता है, एक चीज ये ध्यान रखना, तो इसलिए यहां पर दैट आएगा। तो दैट जो है यहां पर आया इस सब्जेक्ट, इस वर्ब के लिए सब्जेक्ट बना, और यहां पर ये सब्जेक्ट है, यानी इस ऑल के लिए वर्ब क्या रहेगी, इस ऑल के लिए वर्ब इज रहेगी। सर ऑल के साथ इज कैसे आ सकती है, ऑल तो बहुत ज्यादा चीजों को दर्शाने वाली चीज होती है, तो इसके साथ आर क्यों नहीं आ रहा? समझो कंटेस्ट को समझो भाई। देखो ऑल जिसको क्वालिफाई कर रहा होता है या ऑल जिस सिचुएशन में बात कर रहा है उसके अकॉर्डिंग वर्ब लगाई जाती है। मैं कहता हूं ऑल इज वेल, भाई सब सही है, ऑल इज वेल, सब सही है। अब यहां पर सिचुएशन की बात की मैंने, सिचुएशन सही है, ऑल इज वेल, सब सिचुएशन सही है। अब मैं बात करूं कि भाई उस सिचुएशन में लोग जो हैं वो कैसे हैं, मैंने कहा ऑल आर वेल, सब सही है। कॉन्टेक्स्ट को समझो कि बात किसके बारे में की जा रही है। ये जो ऑल है वो एक तरीके का यहां पर एक यहां पर कह रहा है कि ये जो सभी चीजें जो चमक रही हैं वो सोना नहीं होती हैं, तो इसलिए इज आया यहां पर। All that glitters is not gold, ये हो गया। अब थोड़ा बहुत और हमारे सामने रहता है, उन चीजों को और क्लियर कर लेते हैं। अब यहां पर देखो, अभी मैंने आप लोगों को बताया ना कि हु और हुम ये जो है वो Relative Pronoun है। सेंटेंस में जब या क्लोज में जब भी आते हैं सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट बनने के काम आते हैं। ऑब्वियसली हु जो है वो सब्जेक्ट बनता है और हुम जो है वो ऑब्जेक्ट बनता है, ये हमने देखा हुआ है। अब यहां पर देखो जरा, हु का तो हमें पता है, लेकिन ये जो यहां पर आया हुआ है हु, यहां पर ये सब्जेक्ट बना हुआ है, लेकिन जो दैट होता है ना, दैट जो है वो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट अकेला ही बन रहा होता है। अब हमें यह देखना है कि ये यहाँ पर इस सेंटेंस के अंदर इस क्लोज में आया हुआ है, यहाँ पर ये सब्जेक्ट बना है, ये ऑब्जेक्ट बना है। देखिए यहाँ पर जरूरत थी हमें स्टोल, स्टोल के लिए हमें वर्ब सब्जेक्ट चाहिए थी, तो हु सब्जेक्ट बना हुआ था, तो इसलिए यहाँ पर ये जो दैट है इसका केस क्या है, सब्जेक्टिव है। यहाँ पर ध्यान रखना सब्जेक्टिव केस है ये। अब यहां पर देखो best bat batsman who has ever played on the ground, यहां पर ये जो हु है वो सब्जेक्ट बना हुआ है और इसकी जगह हमने दैट लगा रखा है, तो दैट यहां पर क्या है, सब्जेक्ट है। यहां पर दैट क्या है, दैट यहां पर सब्जेक्ट है। यहां पर दैट क्या है, अरे यहां पर दैट जो है वो ऑब्जेक्ट है। कैसे, देखो ही जो है इस वर्ब के लिए तो सब्जेक्ट आ चुका है, ही जो बना हुआ है, लेकिन इस सेव वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट चाहिए था, इस सेव वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट चाहिए था, वो सेव वर्ब को ऑब्जेक्ट ये विच मिल रहा था, विच जो है वो एक तरीके का यहाँ पर गलत था, इसलिए हमने दैट लगाया। तो सेव वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट कौन मिलेगा, ये दैट, इसलिए यहाँ पर ये ऑब्जेक्टिव का काम कर रहा है। क्लियर? दैट का सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव केस सेम होता है। साथ ही साथ ये याद रखना दैट जो है वो एक तरीके से Relative Pronoun में जब आता है तो इसका सिंगुलर प्लूरल नहीं होता है, इसका जेंडर डिसाइड नहीं होता है। किसी भी Relative Pronoun का कोई जेंडर डिसाइड नहीं होता, ये अपना डिसाइड करता है कि आ किसके लिए रहा है। भाई यहां पर जो है ये बैट्समैन के लिए आ रहा है, यानी ये जो हु जो है यहां पर मेल है, अगर यहां पर फीमेल होती यहां तो इसलिए हु यहां पर फीमेल हो जाती। ये अपने एंटीसीडेंट के अकॉर्डिंग आता है, ये पिछले जो वर्ड को रेफर कर रहे होते हैं ना, ये एंटीसीडेंट कहलाते हैं। करवाएंगे इस चीज को भी करवाएंगे आपको। क्लियर? तो ये चीजें समझ में आई कि क्या होती हैं, दैट जो है वो कहां कहां पर यूज होता है। आगे चलते हैं, एक सेंटेंस और करना है। इन चीजों को समझ में आ गया होगा तो काफी अच्छी बात है कि भाई जो दैट है वो स्पेसिफिक की हुई चीजों को आगे स्पेसिफिक संभाल सके, इसलिए दैट का यूज किया जाता है। एक बार एक छोटा सा सेंटेंस और कर लेते हैं, चीजें और क्लियर होनी है अपनी। ये आपके सामने एक सेंटेंस लिखा हुआ है, the man and the dog, यहां पर कर लेते हैं। ये जो एंड जो है वो कंजंक्शन है, मैन यहां पर सब्जेक्ट है, ये दो सब्जेक्ट को जोड़ा गया है, हु यहां पर Relative Pronoun है, वर क्रॉसिंग ये हेल्पिंग वर्ब है, ये मेन वर्ब है, और ये क्रॉसिंग करने का काम कौन कर रहा है, हु कर रहा है, तो इसलिए यहां पर हु जो है वो सब्जेक्ट बना हुआ है। क्लियर? यहां पे who crossing, crossing word road, road जो है वो ऑब्जेक्ट है, द आर्टिकल है, who were crossing the road, were, were एक और मेन वर्ब है, hit by a truck main verb नहीं है, ये हेल्पिंग वर्ब है, क्योंकि हिट जो है यहाँ पर मेन वर्ब है, ये पैसिव में लिखा गया है। बाय बाय जो है वो प्रीपोजिशन है, ट्रक जो है वो इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। क्लियर? अब ये जो वर किसके लिए आई हुई है, ये जो वर है ये इस मैन और इस डॉग के लिए आई हुई है। भाई स्टार्टिंग मैंने आप लोगों को बता रखा है ना कि अगर किसी भी सब्जेक्ट को स्टार्टिंग में वर्ब नहीं मिलती है तो आखिर में जाके मिल रही है, तो ये आखिर में लिखी हुई है। क्लियर यहाँ पे? अब यहाँ पर गड़बड़ क्या है, अब यहाँ पर जो गड़बड़ है वो ये गड़बड़ है, ये जो हु जो है वो हु नहीं आएगा यहाँ पर, ये हु की जगह कट के दैट आएगा।
ये दैट क्यों आया सर, यहां पर तो कहीं पर भी the same the वो तो लिखा ही नहीं हुआ। अभी समझो इस चीज को क्या है। अभी यहां देखो, ये जो एनिमल और थिंग्स होते हैं ना, अभी समझाता हूं। देखो ये जो हु हुम होते हैं और ये जो विच होता है, जो हु हुम होते हैं वो आते हैं ह्यूमन बींग्स के लिए। भैया हु हुम होते हैं वो ह्यूमन बींग्स के लिए, लेकिन यहाँ पर तो डॉग भी आया हुआ है और मैन भी आया हुआ है। और ये जो विच होता है ये आता है एनिमल्स और थिंग्स के लिए। अब यहां पर क्या लगाएं, अगर विच लगाएंगे तो आदमी गुस्सा हो जाएगा, हु लगाएंगे तो कुत्ता काट लेगा। भाई कोई ना कोई चीज तो ऐसी लगानी पड़ेगी, तो इन दोनों को संभाल रहे। तो ये जो दैट होता है ना, इसी के पास ये पावर होती है कि एनिमल्स के लिए भी आ सकता है और ये ह्यूमन बींग्स के लिए भी आ सकता है, तो इसलिए यहां पर दैट आया। क्लियर यहाँ पे? तो I hope so आप लोगों को ये सारी चीजें क्लियर हो रही होंगी। और हाँ, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि पीडीएफ जो है वो आप लोगों को टेलीग्राम का एक चैनल मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, तो वहां पर जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो की पीडीएफ। क्लियर? अब एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं कि आपको कितनी चीजें समझ में आई। अभी हमने देखा ना कि जो Relative Pronoun है कुछ वर्ड्स के साथ यूज होते हैं, वो वर्ड्स कौन कौन से हैं? वो वर्ड्स हो गए all, none, both, everything, anything, no, the same, the few, the little, the only, the plus superlative degree. इनके बाद जब भी कोई Noun आया और अगर उसके बाद कोई भी हमें Relative Pronoun लिखना पड़ा तो Relative Pronoun में क्या यूज किया जाएगा? दैट यूज किया जाएगा। क्लियर हुआ क्यों ये सब चीजें हो रही थी, ये ताम झाम क्यों कर रखा था इतना सारा? I hope so आप लोगों को ये सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। नहीं हुई हैं तो फिर से एक बार वीडियो को दोबारा देखें, और फिर भी नहीं हुई तो कमेंट सेक्शन ओपन है, अपने डाउट लिखना। तो अब खुशी मनाओ कि आप लोगों को ये दैट Relative Pronoun आ गया है इतना सा कि भाई इसका यूज कहाँ करते हैं। अभी तो बहुत सारी कहानी बाकी है, दैट वर्सेस what भी आएगा, अभी बहुत सारी चीजों को हम करेंगे। एक छोटी सी हम प्रैक्टिस कर लेते हैं। अभी होता है ना दिमाग में काफी लोगों के कंफ्यूजन हो रही है कि हु क्यों नहीं यूज कर सकते, अभी उसको भी क्लियर कर देते हैं। तो कुछ फिल इन द ब्लैंक्स हैं जहां पर आप लोगों को हु भरना है, हुम भरना है, विच भरना है या दैट भरना है, ये आप लोग डिसाइड करिए कि क्या आएंगे यहां पर। तो चार ऑप्शन आपके सामने और तीन फिल इन द ब्लैंक्स आपके सामने हैं। तो पहले ब्रेक कर लेते हैं। We saw a boy, saw यहां पर क्या होगी? मेन वर्ब होगी। वी क्या है यहां पर? सब्जेक्ट हो गया। Saw what, saw whom, whom यहां पर ऑब्जेक्ट हो गया, बॉय ए आर्टिकल हो गया। वॉज हेल्पिंग वर्ब है, कैरिंग मेन वर्ब है। Who was carrying his shoes on his head, यहां पर कैरिंग व्हाट, शूज, शूज क्या बनेगा? ऑब्जेक्ट बनेगा। हिज, इस शूज के ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव बनेगा। ऑन प्रीपोजिशन है और हेड जो है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है और हिज इसके ऊपर अधिकार जताने वाला फिर से पोसेसिव एडजेक्टिव है। अब बात करें कि यहां पर हु आएगा, हुम आएगा, विच आएगा, दैट आएगा। अब जरा देखो, विच तो आ नहीं सकता, विच यहां पर नहीं आ सकता। विच क्यों नहीं आ सकता? अगर आप विच लगाते हो यहां पे तो भैया एक चीज देखो, ये बॉय है, ये ह्यूमन बीइंग है, तो इसलिए विच नहीं आ सकता। आई होप सो ये चीज समझ में आ गई होगी, विच क्यों नहीं आएगा। क्लियर। अब दूसरी चीज पे चल लेते हैं। सर विच तो चलो कट गया, विच पे काटा मार दिया हमने, ये हुम नहीं आ सकता क्या? नहीं, ये हुम क्यों नहीं आ सकता भैया? हुम इसलिए नहीं आ सकता क्योंकि यहां पर जरा देखो, ये हेल्पिंग वर्ब है, ये मेन वर्ब है, इन वर्ब को अपने लिए अपना सब्जेक्ट चाहिए। भाई यहां देखो, ये हेल्पिंग वर्ब है, ये मेन वर्ब है, इन वर्ब को अपने लिए अपना सब्जेक्ट चाहिए, सब्जेक्ट आया नहीं हुआ तो जो हुम जो है वो एक तरीके से ऑब्जेक्ट का काम करता है, तो हुम वैसे नहीं आएगा। तो यहां पर हु का तो वैसे पत्ता साफ हो गया। क्लियर। तो यहां पर बचा क्या, या तो हु आ सकता है अब, या अरे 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 गलती होगी यहां पर, या तो हुम आ सकता है या फिर दैट आ सकता है। अब दैट हम पढ़ के आए हैं कि दैट वहां पर आता है अगर कोई Noun जो है वो स्पेसिफिक या फिर उसको डेफिनेट किया हुआ है, लेकिन यहां पर तो भैया ए जो है आर्टिकल है वो स्पेसिफिक नहीं करता, वो तो कॉमन Noun के साथ आ रहा होता है, तो ये स्पेसिफिक नहीं कर रहा, तो इसलिए जो दैट है कटेगा। तो यहां पर क्या आएगा, यहां पर आएगा हु, तो हु हो गया आपके सामने बिल्कुल सही आंसर। क्लियर यहाँ पे। तो यहां पर हमने देखा कि हु कहां आ रहा है और दैट कहां पर आ रहे हैं। अभी चीजें देखिए आपके सामने रखी हैं। अगले सेंटेंस में चलते हैं। अगले सेंटेंस में फिर से वही वही चीजें मैंने लिखी हैं। देखिए फिर एक बार ब्रेक कर लेते हैं। सौ मेन वर्ब होगी, वी सब्जेक्ट हो गया, सो हुम बॉय को देखा तो बॉय ऑब्जेक्ट हो गया, सेम जो है इस बॉय को क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव हो गया, द आर्टिकल हो गया, स्टोल एक और मेन वर्ब होगी, स्टोल what wallet, wallet यहां पर ऑब्जेक्ट हो गया, यूअर इसको क्वालिफाई करने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव हो गया। अब फिर से यहां पर आपके सामने चार ऑप्शन है, चारों में से विच आएगा नहीं, विच नहीं आएगा क्योंकि बॉय की बात हो रही है इसलिए विच कट गया। वूम आएगा, वूम नहीं आएगा क्योंकि बात यहां पर एक तरीके की सब्जेक्ट की हो रही है। ये देखिए ये यहां पर ये वर्ब लिखी हुई है, ये जो वर्ब है इसको अपना सब्जेक्ट चाहिए, इस वर्ब को अपना सब्जेक्ट चाहिए, तो सब्जेक्ट के लिए यहां पर हु आएगा, वूम तो वैसे नहीं आएगा। तो यहां पर आपके सामने मैं हु और दैट लिख लेता हूं क्योंकि ये दो बचे, वूम और विच तो अपनी लीग से बाहर हो गए। अब कौन सा आएगा भाई, ये देखो द सेम, ये जो द सेम है इस बॉय को क्वालिफाई कर रहा है, इसको डेफिनेट कर रहा है, तो इसलिए हु तो वैसे ही नहीं आएगा भाई, क्वालिफाई कर दिया इसने, इसको डेफिनेट कर दिया, तो क्या आएगा सर भाई, ये रहा दैट आएगा यहाँ पे, अभी पढ़कर आए हैं। अब आते हैं अपनी मेन चीज के ऊपर, वी सॉ द बॉय. अब यहां से सेम हटा दिया मैंने, अब यहां से सेम हट गया है। अब देखो जरा, main verb subject saw whom boy, boy यहां पर क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा। वॉन मेन वर्ब है, वॉन वर्ड रेस, रेस यहां पर ऑब्जेक्ट है। यस्टरडे जो है वो एक तरीके से इस वॉन को क्वालिफाई करने वाला यहां पर एडवर्ब है, एडवर्ब ऑफ Time है।
क्लियर? भाई कब जीते? भाई कल जीते थे। अब यहां पर कुछ चीजों की बात कर लेते हैं, जैसे हु, हुम, विच, दैट कौन सा आएगा? भाई हुम वैसे नहीं आएगा क्योंकि ये जो वोन है ये वर्ब है, इस वर्ब को अपने लिए अपना सब्जेक्ट चाहिए तो सब्जेक्ट आया नहीं हुआ, इसलिए यहां पर सब्जेक्ट का काम हुम करेगा नहीं, तो हुम कट गया। विच आएगा, विच नहीं आएगा क्योंकि बॉय लिखा हुआ है और इंसानों के लिए विच का यूज नहीं होता, तो विच कट गया। बचा गया यहां पर, बचा यहां पर हु या दैट। अब बात करें कि हु आएगा या दैट आएगा, इसके इसके बारे में चर्चा और कर लेते हैं। देखो जरा भाई, यहां पर दा लिखा हुआ है सर, लेकिन द सेम नहीं है, स्पेसिफिक तो कर रहे हैं। देखिए आर्टिकल जो दा है वो स्पेसिफिक डेफिनेट करने के काम आता है, लेकिन द सेम ये तो बहुत ज्यादा डेफिनेट कर देता है। सर ये डेफिनेट तो कर रहा है लेकिन इतना डेफिनेट नहीं कर रहा द सेम के तरीके से, तो ये इतना ही डेफिनेट नहीं कर रहा तो सर दिक्कत होगी, क्या लगाएं यहाँ पर? भाई यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हु भी आ सकता है और यहाँ पर दैट भी आ सकता है, यहाँ पर दोनों ही आ सकते हैं। देखिए ज्यादा डेफिनेट नहीं है, यानी इतना डेफिनेट नहीं है जिसको दैट संभाल सके, वो वाली बात तो यहां पर हो नहीं रही, इसलिए यहां पर हु और दैट दोनों ही सही है, लेकिन प्रेफर करो दैट को, लेकिन हु लगा दोगे गलत नहीं है। आई होप सो अब चीजें आप लोगों को कवर हो गई होंगी, तो तालियां बजा लो अपने लिए कि चीजें समझ में आ रही हैं कि हु आएगा, दैट आएगा, कहां पर दैट नहीं आएगा, क्या पर दोनों ही आ सकते हैं, दोनों ही सही हो सकते हैं। तीन क्वेश्चन और कर लेते हैं अब, तीनों से और चीजें हमारे सामने क्लियर हो जाएंगी कि चीजें क्या हैं। देखो जरा आपके सामने ये तीन ऑप्शन, तीन क्वेश्चन है। I want a bag, I want a bag, एक बार ब्रेक कर लेते हैं। वांट यहां पर क्या होगी, मेन वर्ब होगी। आई यहां पर क्या है, सब्जेक्ट है। वांट बट बैग, बैग यहां पर क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा। हैज यहां पर फिर से मेन वर्ब है, हैज what compartments, तो ये जो है वो ऑब्जेक्ट है, और थ्री इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव है। अब यहां पर बात करें हु, हुम, विच, दैट, तो क्या आएगा? देखो जरा, क्या हु आएगा क्या? भाई हु नहीं आ सकता क्योंकि बैग की बात हो रही है, यानी एक नॉन लिविंग थिंग है, तो हु और हुम दोनों ही लीग से बाहर हो गए, तो आपके सामने बचे विच और दैट। अब देखें जरा क्या दैट आएगा या विच आएगा? भाई दैट तो तब आता यहां पर स्पेसिफिक किया होता, तो बैग तो स्पेसिफिक कर नहीं रखा, डेफिनेट कर नहीं रखा, तो डेफिनेट नहीं कर रखा तो ये जो है दैट जो है वो अपनी लीग से बाहर हो जाता है, और यहां पर क्या आएगा, विच आएगा, तो विच सही हो गया यहाँ पे। उम्मीद है कि आप लोगों को ये सारी चीजें समझ में आई होंगी कि क्यों विच आ रहा है, क्यों दैट आ रहा है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें हैं। अगले सेंटेंस में चलिए, अगला जो सेंटेंस है I want the same, I want the same bag आना था, गलती से मैंने यहाँ पे बैग लिख देते हैं यहाँ पर, ठीक है। I want the same bag, मेरे से गलती होगी लिखने में यहाँ पे, I want the same bag. अब यहाँ देखो जरा, वॉन्ट हो गया मेन वर्ब, आई हो गया यहाँ पे सब्जेक्ट, वॉन्ट बट बैग, तो बैग यहाँ पर क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट, सेम इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव, और आई यहाँ पर क्या है, सब्जेक्ट नंबर दो, मेन वर्ब नंबर दो, एट प्रीपोजिशन ट्रेड फेयर, ये जो है वो ऑब्जेक्ट है, द आर्टिकल है। क्लियर, यहाँ पे ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया। अब यहाँ पर बात करें कि यहाँ पर क्या आएगा भाई, देखो हु हुम तो वैसे ही लीग से बाहर है क्योंकि बैग की बात हो रही है, तो यहाँ पर विच या दैट बचता है, विच, विच या दैट, ये दो ही Relative Pronoun बचते हैं। तो यहाँ पर क्या लाएं, विच नहीं आ सकता क्योंकि द सेम लिखा हुआ है, इस बैग को क्वालिफाई किया जा रहा है, इस बैग को यहाँ पर क्वालिफाई किया जा रहा है या फिर कहें इसको डेफिनेट किया जा रहा है, तो दैट जो है वो इस लीग से बाहर हो जाता है भाई। तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आएगा दैट, तो दैट सही है। अगला सेंटेंस और कर लेते हैं। अगले सेंटेंस में देखिए, आई वॉन्ट द बैग, यहाँ पर ये मेन वर्ब होगी, आई सब्जेक्ट हो गया, I want the bag, want what bag, bag यहाँ पर क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा। इज मेड ऑफ लेदर, अब यहां पर जो है आपके सामने इज मेड ऑफ लेदर में इज जो है वो <coughs> सॉरी इज जो है वो हेल्पिंग वर्ब हो गई। अरे कहाँ गया, एक मिनट, चल गया चल गया, ओके। इज जो है वो हेल्पिंग वर्ब होगी, मेड जो है यहाँ पर मेन वर्ब होगी, पैसिव में लिखा हुआ है, ओ प्रीपोजिशन है, लेदर जो है वो इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। क्लियर, तो ये लेदर जो हो गया आपको इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन गया, नाउन है। अब यहां पर हु हुम तो वैसे ही लीग से बाहर है क्योंकि बैग की बात हो रही है, तो हु हुम तो वैसे ही नहीं आएंगे, तो बचे क्या आपके सामने, अरे आपके सामने बचे विच या फिर दैट। अब भाई क्या दैट लगाएं क्या विच लगाएं, दैट तब अगर तब लगाते तब यहां पर ये जो बैग है अगर डेफिनेट किया हुआ होता, डेफिनेट तो किया हुआ है दा से, लेकिन इतना भी डेफिनेट नहीं किया हुआ कि पक्के तौर पे दैट ही आएगा। तो क्या है सर, तो यहां पर आप लगा सकते हो दोनों के दोनों, भाई आप यहां पर विच भी लगाओ, यहां पर आप दैट भी लगाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोनों ही आ सकते हैं। क्लियर यहाँ पे तो हमने देख लिया कि कहाँ पर दैट आना है, कहाँ पर हु आना है, कहाँ पर विच आना है, या फिर कहीं कहीं पर हु और दैट दोनों ही सही है, या कहीं पर विच और दैट दोनों ही सही है, या दैट का यूज कहाँ किया जाता है। और अभी दैट शुरू हुआ है, दैट खत्म नहीं हुआ है, दैट वर्सेस व्हाट का भी हम करेंगे, दैट कंजंक्शन कहाँ यूज होती है, बहुत अच्छे से इन चीज़ों को कवर करने वाले हैं।
तो हुर्रे, हमने ये सब चीज़ें कंप्लीट कर ली हैं और पेशेंस बनाया रखा होगा उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने। और अब आपको कुछ भी समझ में नहीं आया तो या तो वीडियो को दोबारा देख लो, क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट है। इससे पिछली जो प्रीवियस वीडियो है वो जरूर देखना, क्योंकि ये जो सारा कॉन्सेप्ट है ये ब्रेक करने का मैंने अपनी पिछली वीडियोज़ में करवा रखा है, बहुत अच्छे से चीज़ों को करवाया है। और ये ब्रेक करने से आपके लिए जो, जो कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी बहुत अच्छे से सामने आती है। तो वीडियो पसंद आई है तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी मुझे एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स देंगे, यानी वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके। भाई आपके एक सब्सक्रिप्शन से, आपके लाइक से क्या होता है कि मुझे मोटिवेशन मिलता है और अच्छा करने की। अभी पिछली वीडियो के मुकाबले अगर आप देखें तो मैंने वहाँ पर बिल्कुल सिंपल चीज़ें की थी, अब थोड़ा बहुत मैंने कुछ एनिमेशन ही ऐड कर दी हैं ताकि बच्चे को समझने में आसानी हो, इंटरेक्टिव सा रहे। ये सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है ताकि आपको याद हो सके। और सब्सक्राइब करने में कोई पैसे नहीं लगते हैं। और कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो भैया शेयर कर सकते हैं वीडियो को भी एज वेल एज चैनल को भी। और फिर से जो पीडीएफ है वो आप लोगों को मिल जाएगी टेलीग्राम के चैनल दिया, टेलीग्राम के चैनल का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना था, बहुत जल्द मिलते हैं इसकी अगली वीडियो में जहां पर हम विच Relative Pronoun को करने वाले हैं। Thank you.